हेलो दोस्तों कैसे हैं आप मैं आवेद हाजिर हूं राइडर सीरीज की एक और वीडियो के साथ इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि टीवेस राइडर 125 में पहली सर्विस के बाद क्या-क्या चेंज आया है तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक सामने का व जैसे पहले लग रहा था पहले जियसा काम कर रहा था वैसे ही Same To Same अभी काम कर रहा है यह और वहीं अगर इसके गेर की बात की जाए तो गेर में बान की चलिए कि 10% 10% स्मूथ हुआ है और इसकी चेन पहले से साफ कर दी गई है पहली सर्वीस में और यह जो है इसका मटगाट है जो की सेम ही रहने वाला है तो चलो बात कर लेते हैं इस किलच की और किलच जो है मैं अपसे बताना चाहूँगा कि थोड़ा बहुत स्मूथनेस आई है किलच में लेकिन अभी भी यह थोड़ा है आप देख सकते हैं मैं इसको प्रेस कर रहा हूं तो हादनेस फील हो रही है मुझे थोड़ी सी लेकिन ठीक है कोई बहुत बड़ा इस्यू नहीं है तो चलो अब मैं बात करता हूँ एक और नई टोपिक के बारे में लोग अकसर इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में जानना चाहते हैं तो देखो पहले तो मैं आपको पता देता हूं कि यह जो मेरा यहां पर इसका निगेटिव पॉइंट है इस मामले में इसने मुझे निराश किया बाकि तो मुझे और कोई प्रॉब्लम नहीं लगी अगर और कोई प्रॉब्लम आएगी तो मैं आपके शाथ सेयर करूंगा और बाकि आप भी मेरे को बताना अगर आपके साथ भी ऐसे तो अगर इसमें कुछ टूट फूट हो जाती है तो बाइक के पार्ट मिलने अभी मुश्किल है थोड़े से तो इसलिए आप लोग संभाल के चलाईएगा और यह वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो इसे वीडियो को लाइक कर दीजेगा ऐसी वीडियो देखने के ल को सब्सक्राब